नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ही स्क्रीन पे आप लोग multiple charts को कैसे देखें। दोस्तों, यदि आप लोग Stock Market में नए हैं तो शायद आप लोगों को नहीं पता होगा कि एक ही स्क्रीन यानी आप लोग जो demat and trading account use करते हैं उस ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में एक ही स्क्रीन पे आप लोग multiple charts को कैसे देखें। यानी आप लोग एक से ज़्यादा स्टॉक्स को ट्रैक करना चाहते हो या फिर आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो कभी-कभी कोई लोग बोलते हैं कि हम लोग यहाँ पे index का चार्ट और premium का चार्ट क्या हम लोग एक साथ देख सकते हैं, तो वो किस तरीके से देख सकते हैं, एक ही स्क्रीन पे multiple charts को कैसे आप लोग देख सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बेसिक सी जानकारी आज की इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाला नया वीडियो आप लोग सबसे पहले देख सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमने यहाँ पे Zerodha का हम देख लेते हैं। हमारे पास में Upstox है, Zerodha है। यदि आप लोग trading view का यूज़ करते हैं तो फ्री में आप लोग सिर्फ एक ही चार्ट चेक कर सकते हैं। यदि आप लोग multiple chart चेक करना चाहते हैं तो आपको इसमें premium सब्सक्रिप्शन है वो लेना पड़ेगा यदि आप लोग trading view में देखना चाहते हैं तो। जैसे कि हम लोग यहाँ पे Zerodha का यूज़ करते हैं, यदि आपका Demat Account है जिसमें भी, जैसे कि हम यहाँ पे Zerodha यूज़ करते हैं तो सिंपली आपको सबसे पहले तो आपको ये जो चार्ट शो कर रहा हूँ मैं, ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है और आप चाहते हो सबसे पहले इसमें आप लोग एक से ज़्यादा चार्ट देखना चाहते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको इस चार्ट को फुल स्क्रीन मोड में ओपन करने के लिए आपको साइड में एक ऑप्शन दिया गया है पॉप आउट चार्ट का, इस पर क्लिक कर लेना है ताकि आपको चार्ट है वो सही तरीके से स्क्रीन पे विजिबल हो, फुल स्क्रीन पे आपको चार्ट देखने को मिले। ऐसा नहीं है दोस्तों बिना फुल स्क्रीन के भी आप लोग यहाँ पे multiple chart देख सकते हैं। जैसे कि ये स्क्रीन है, इसमें भी आप लोग एक से ज़्यादा चार्ट है वो देख सकते हैं। बाकी मैंने आपको दिखाया है कि आप लोग सही तरीके से देख सको। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे पूरा चार्ट ओपन कर लिया है। सिंपली आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऊपर की साइड में सेलेक्ट लेआउट का, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे आपको कितने चार्ट देखने हैं, दो देखने हैं या फिर तीन देखने हैं, चार देखने हैं। जैसे कि हम लोगों को चार देखने हैं तो आपको फोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके सामने फोर स्क्रीन यानी इतने चार्ट है वो ओपन हो चुके हैं और इन सभी अलग-अलग बॉक्स में आप लोग अलग-अलग स्टॉक्स को ट्रैक कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पे यहाँ पे हमने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट ओपन कर रखा है और हम यहाँ पे चाहते हैं कि हम यहाँ पे बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन करना चाहते हैं तो आपको सिंपली इस बॉक्स में आना है और डायरेक्टली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे टाइप करना है निफ्टी बैंक। जैसे ही आप लोग यहाँ पे निफ्टी बैंक टाइप करोगे तो आपके सामने जो भी index है वो ओपन हो चुका है सबसे ऊपर में, इस पर आपको क्लिक कर देना है। या फिर आप चाहते हो कि दूसरे वाले में आप लोग कोई भी premium का चार्ट देखना चाहते हो, जैसे कि हमने यहाँ पे निफ्टी का ओपन कर रखा है डेटा और हम यहाँ पे चाहते हैं कि निफ्टी का हम कोई भी कॉल ऑप्शन या फिर पुट ऑप्शन का premium का जो चार्ट है वो देखना चाहते हैं तो डायरेक्टली आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जो भी ऑप्शन है, जैसे कि हम यहाँ पे 18,500 का कॉल या फिर पुट का हम लोग चार्ट देखना चाहते हैं तो सिंपली आपको टाइप करना है और इस पर क्लिक कर देना है। आपके सामने इसका चार्ट है वो ओपन हो चुका है। 18,500 का कॉल ऑप्शन का चार्ट आपके सामने ओपन हो चुका है। या फिर आप लोग नीचे वाले में बॉक्स में आप चाहते हो कि कोई भी स्टॉक ओपन करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चार्ट में ओपन करना चाहता हूँ तो सिंपली आपको इस बॉक्स पे आना है और क्लिक करना है। आपके सामने ये ऑप्शन है वो आ जाएगा और आपके सामने चार्ट ओपन हो जाएगा। अब रही बात दोस्तों टाइम फ्रेम की, जिस भी बॉक्स में आप लोग टाइम फ्रेम चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ पे इस बॉक्स में हम टाइम फ्रेम चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि निफ्टी फिफ्टी का चार्ट हमने यहाँ पे लगा रखा है, तो सिंपली इस बॉक्स पे क्लिक करना है। आपको इस बॉक्स के चारों तरफ आपको ब्लू लाइन शो करेगी। इस पे क्लिक करने के बाद में आपको टाइम फ्रेम में आना है और जो भी टाइम फ्रेम आप लोग चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि आप लोग 15 मिनट का टाइम फ्रेम एंटर करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। आपका टाइम फ्रेम यहाँ पे 15 मिनट है वो हो चुका है। आप लोग माउस के द्वारा इधर उधर भी इसको कर सकते हैं, ऊपर नीचे भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो चारों स्क्रीन में आप लोग अलग-अलग चार्ट ओपन कर सकते हैं या फिर इससे ज़्यादा भी ओपन कर सकते हैं। आप चाहो तो यहाँ पे सेलेक्ट लेआउट पे क्लिक करके और ज़्यादा भी चार्ट है वो ओपन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है दोस्तों Zerodha में ही ओपन कर सकते हो, आप जो भी टर्मिनल यूज़ करते हो, जैसे कि आप लोग Upstox में यूज़ करते हैं तो इसमें भी आपको trading view का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। सिंपली आपको यदि ये trading view का चार्ट नहीं देखने को मिलता है तो आपको सिंपली यहाँ पे स्विच टू चार्ट आईक्यू की जगह आपको trading view मिलेगा। इस पे आपको क्लिक कर देना है और आपके सामने चार्ट आ जाएगा। यहाँ पे जो ये एरो दिए गए हैं इस पे आप लोग क्लिक करोगे, कोई कोई Demat Account में आपको ये एरो दिखेंगे फुल स्क्रीन मोड के लिए। इस पे आप लोग क्लिक करोगे तो आपके सामने फुल स्क्रीन मोड है वो ओपन हो जाएगा और उसके बाद में आप लोग डायरेक्टली है वो यहाँ से कर सकते हैं। और इसमें आपको ऑप्शन भी दिए गए हैं सेलेक्ट लेआउट का, इस पर क्लिक करके और आप लोग इसमें भी चार्ट है वो चेंज कर सकते हैं जितने आप लोग देखना चाहते हैं। इसमें ऑप्शन है 8-10 चार्ट देखना चाहते हैं तो ये आप लोग सिंपली देख सकते हैं। trading view में भी देख सकते हैं, बट आपको फ्री में trading view में एक ही चार्ट है वो देखने को मिलता है, चाहे आप किसी का भी देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों trading view के तरीके का आप लोग यूज़ करना चाहते हैं तो Fyers demat account को यूज़ कर सकते हो। सिंपल है, Fyers में भी आपको trading view जैसा प्लेटफॉर्म देखने को मिलता है और सिंपल इसमें भी आपको यहाँ पे चार्ट एक से ज़्यादा देख सकते हैं और भी आपको ऑप्शंस मिलेंगे जिनका यूज़ आप लोग सिंपली कर सकते हैं। यदि आप लोगों के पास में कोई सा भी Demat Account नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो भी इंडिया के टॉप लीडिंग ब्रोकर है उन सभी का लिंक दिया गया है, डायरेक्ट अकाउंट ओपन करने का लिंक दिया गया है। आप लोग डायरेक्टली अकाउंट ओपन कर सकते हैं और आप अपनी ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। सो ये है दोस्तों बेसिक सी जानकारी। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।